राधे राधे, स्वागत है हमारे YouTube channel education Shiksha one million. तो मैं महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि आपके करंट अफेयर्स के हैं वो लेके आया हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, अगर अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन, तो हमारा पहला क्वेश्चन है कि मणिपुर का कौन सा समुदाय जो हर साल फसल के मौसम के बाद गान नगई उत्सव करता है? कौन सा गान और नगई का उत्सव करता है मणिपुर का कौन सा समुदाय? तो इसका जो सही आंसर है वह आंसर है जोलिया जेलिया रोंग। कौन सा? जेलिया रोंग क्या है इसका सही आंसर है। तो जेलिया रोंग क्या करता है, नाग नगाई का उत्सव करता है जो कि मणिपुर का एक समुदाय है और वो उसमें एक प्रमुख कार्यक्रम होता है जिसमें जेलिया रोंग के द्वारा क्या होता है, साल की फसल के मौसम के बाद मनाया जाता है। इसका जो अभी जो 4 जनवरी 2023 को समुदाय अच्छी फसल के लिए अपने आभार को व्यक्त करने और आने वाले समृद्ध वर्ष के लिए क्या करते हैं, वो प्रार्थना करते हैं। ये न, गान नगाई में जो गान नगाई का उत्सव होता है उसमें क्या करते हैं, वो जो आने वाले कल होता है उसमें समृद्धि वर्ष के लिए क्या करते हैं, प्रार्थना करते हैं। तो ये था हमारा पहला क्वेश्चन। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो क्या बोलता है कि centre for monitoring Indian economics मतलब सी एम आई ई के आंकड़ों के मुताबिक दिसंबर 2022 में भारत की बेरोजगारी दर कितने परसेंट तक पहुंच चुकी है, इसका बारे में बताना है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, इसका जो सही आंसर होगा वह होगा 8.30% क्या हमारी बेरोजगारी बढ़ चुकी है, परसेंट तक पहुंच चुकी है। देखिए centre for the monitoring Indian economics आंकड़ों के मुताबिक जो दिसंबर 2022 के में भारत की जो बेरोजगारी कितना 8.30 तक क्या हुई है, पहुंच चुकी है, जो कि 16 महीनों में सबसे ऊंचा स्तर रहा है। यह नवंबर में कितना थी, 8.00 की परसेंट पे थी, बट जो दिसंबर में बताया गया उसमें कितना पहुंच चुकी है, 8.30%। तो यह था हमारा दूसरा क्वेश्चन। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है कि देखिए 30 दिसंबर 2022 को प्रधानमंत्री मोदी ने किस शहर में डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय जल का एक स्वच्छता संस्थान मतलब एसपीएम निवास का उद्घाटन किया है, इसको बताना है। इसका जो सही आंसर है वह क्या होगा, तो इसका जो सही आंसर वह क्या होगा, कोलकाता। कहाँ पे? कोलकाता में इसका उद्घाटन हुआ है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने तीस नौ दिसंबर 2022 को कोलकाता के जोका में, कहाँ पे? जोका में डॉक्टर श्याम प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय जल और स्वच्छता संस्थान का उद्घाटन किया है। तो इसका सही आंसर होगा कोलकाता। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है कि विश्व ब्रेल दिवस, विश्व ब्रेल दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो आपको बता दें जो ब्रेल दिवस है वह चार जनवरी को मनाया जाता है। कभी चार जनवरी को मनाया जाता है। और इसके जो आ, आ, बोल सकते हैं इसके जो फादर हैं वह है लुइस ब्रेल साहब। कौन? लुइस ब्रेल साहब। उन आ, बचपन में वो क्या कर रहे थे, बचपन में वो खेल रहे थे तो उनके पिताजी का जो खिलौना था उनके आँख में लग जाने के कारण उनको दिखाई नहीं दिया, तो उन्होंने क्या किया, ये ब्रेल लिपि का खोज किया। तो उस इन ये जो खोज किया उन्होंने, वह जो दिवस है वह चार जनवरी को मनाया जाता है। यह क्या होता है, यह दृष्टिहीन बाधित लोगों के लिए क्या होता है, संचार के साधन के रूप में ब्रेल के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है ब्रेल लिपि दिवस। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, question number five. Question number five क्या है कि जो मुख्यमंत्री आवास भू अधिकार योजना किस राज्य में शुरू हुई है? तो इसका सही आंसर क्या है, इसका जो सही आंसर है वह है मध्य प्रदेश। कहाँ पे? एमपी में इसका जो है, देखिए मध्य प्रदेश के सरकार ने मुख्यमंत्री आवासीय भू योजना का अधिकार जो है योजना शुरू की है। यह इसमें क्या होता है, सरकार उन परिवारों को मुफ्त में क्या करती है, प्लॉट उपलब्ध कराएगी जिनके पास अपना घर नहीं होगा। तो इसमें क्या करेगी मध्य प्रदेश की सरकार ने यह किया है कि उन परिवारों को मुफ्त में प्लॉट मतलब घर बनाया जाएगा जिनके पास घर नहीं है। तो ये था question number five. Question number six की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स कि किस राज्य में 30 जनवरी 2023 को राज्य में राजस्व पटवारी पुलिस प्रणाली को समाप्त कर दिया गया? तो ये इसका सही आंसर है उत्तराखंड। कहाँ पे? उत्तराखंड में क्या किया गया, इस प्रणाली को खत्म कर दिया गया है, जो कि उत्तर उत्तराखंड के सरकार ने 3 जनवरी 2023 को क्या किया, राजस्व में राजस्व पटवारी पुलिस का व्यवस्था को समाप्त कर दिया और सभी 1800 राजस्व ग्राम अब नियमित पुलिस व्यवस्था के अधीन होंगे। किसके? नियमित पुलिस व्यवस्था के अधीन होंगे। ये था क्वेश्चन नंबर सिक्स। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है कि कौन सा देश जो है, कौन सा देश जो है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन संचालित शहरी ट्रेनों को लॉन्च करने वाला है। किससे? संचाल, हाइड्रोजन संचालित, जो कि एशिया का पहला और दुनिया का दूसरा देश बनेगा। तो आपको बता दें कि ऐसा देश एक ही हो सकता है, चीन। चीन जो है हाइड्रोजन संचालित जो है शहरी ट्रेनों को लॉन्च करने वाला है, जो कि एशिया का पहला और दुनिया का दूसरा देश बन जाएगा। इससे पहले जो किया था जर्मनी ने, किसने किया था? जर्मनी के देश ने किया था, और जिसने 2022 में हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेनों का क्या की थी, शुरुआत की थी सितंबर के महीने में। तो पहला कौन सा देश है? पहला जर्मनी है, और दूसरा जो एशिया में पहला, एशिया में पहला है वो है चीन, और देश जो कि पूरे दुनिया में है वो है दूसरे नंबर पर। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, question number eight. Question number eight क्या बोलता है कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस राज्य में सियोम पुल का उद्घाटन किया? तो आपको बता दें उन्होंने रक्षा मंत्री राजनाथ राजनाथ सिंह ने अरुणाचल, कहाँ पे? अरुणाचल प्रदेश में सियोम पुल का उद्घाटन किया। इसका निर्माण जो है सीमा सड़क क्या है संगठन के द्वारा किया गया। किसके द्वारा? सीमा सड़क संगठन के द्वारा किया गया है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, question number nine. Question number nine क्या है कि दुनिया के सबसे क्या है दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र जो सियाचिन में सक्रिय रूप से तैनात होंगे होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बनी? दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध जो सियाचिन में सक्रिय रूप से तैयार होने वाली पहली महिला अधिकारी। तो आपको बता दें कि कैप्टन शिवा चौहान दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में क्या किया, परिचालन के लिए तैनात होने वाली पहली अधिकारी महिला बनी, जिसमें कि तैनाती से पहले क्या किया गया कि भारतीय क्षेत्र भारतीय सेना के अन्य अधिकारियों के साथ सियाचिन बैटल स्कूल में एक महीने का कठोर परिश्रम सॉरी प्रशिक्षण प्राप्त किया। किसने? अ, कैप्टन शिवा चौहान ने। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि किस राज्य में किस राज्य ने गौरीपुर शाही परिवार के ऐतिहासिक मंटिया बाग मटिया बाग हवा महल को एक विरासती विरासत स्थल के रूप में संरक्षित करने के अधिग्रहित किया? मतलब कि किस राज्य के गौरीपुर गौरीपुर शाह परिवार के ऐतिहासिक मटिया गांव मटिया बाग हवा महल को क्या किया है, एक विरासत स्थल के रूप में संरक्षित करने के लिए अधिग अधिग्रहित किया गया। तो असम सरकार ने असम सरकार ने धुबरी जिले के गौरीपुर में शाही परिवार के ऐतिहासिक मटिया गांव हवा महल को विरासत स्थल के रूप में संरक्षित संरक्षित सॉरी संरक्षित करने के लिए अधिग्रहित किया। तो ये थे हमारे 10 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके KVS के लिए महत्वपूर्ण होते हैं और अन्य एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये हमारा करंट अफेयर्स था। ये हमारे चैनल का नाम है Education Shiksha 1M मिलियंस और ये हमारा टेलीग्रुप्स का चैनल्स है और ये हमारे व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं और ये यूट्यूब चैनल्स का लिंक है। तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो लाइक, लाइक अच्छा लगेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, राधे राधे।